पलवल के बाड नमबर 23 में लगवक 50 लाख रुपे से किये जाने वाले विकास कारें का आज मुक मंतरी के राजनीतिक सचिप दीपक मंगला ने नारियल फोर्ड कर सिलाइंस किया जहां पहुचने पर वाड के निवासियों ने दीपक मंगला का फूल मालाओं से जोरदार स्वागत किया दीपक मंगला ने कहा कि मीनार गेट से लेकर रसूल पुरुचोक तक सड़क किनारे बना नाला और नालियां टूटी हुई थी जिसके कारर से नाला व नालियां को पानी टूटी हुई सड़कों पर जमा होता जाता था और इससे यहां से होकर गुजरने वाली लोगों को भी काफी परेसानी उठानी परती थी और आज हमने यहां की सड़को नालियों वो नाले का नालियल फोड कर सिल नयास किया है जो कि लगवग 50 लाख रुपे की लागत से बनाई जाएगे और जल्द ही यह सड़के नाला व नालियां बनकर तयार भी हो जाएगे और इनके बनने से यहां के लोगों को काफी फाइदा भी होगा और यहां से होकर गुजरने वाली लोगों को भी परिशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा इस अवसर पर पारसत मोहित गोयल नगर परिशत चेयर प्रसन पुत्र अविनास मौजूद रहे जो है दोनों तरफ जहां नालिया टूटी हुई है उनके रिपे रोडी और नाली और रोड के बीच में इंटर्लोपी में लगवत 17 लाग का इस्तिमेट यहां का है और पीछे जो नाला जा रहा है 30 लाग का उसका लगवत 50 लाग के विकास का रहे हैं हमारे यहां पर इससे निश्चित तोर पर पानी निकासी में आसानी रहेगी और यहां बहुत साफ सपाई यहीं हो जाएगी यह बहुत जरूरी काफ़ता जिसकी आज यहां से सुभाब